हालो स्टूडेंट्स एं विल्कम पर यूट्यूब चानल आज के इस विडियो में हम पढ़ेंगे रिटॉक्स रियाक्शन का एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो की है ऑक्सिडेशन नमबर सबसे पहले ऑक्सिडेशन नमबर क्या होता है वो जानते हैं चलेए ऑक्सिडेशन नमबर सब्हूু मेरे पास एसान मेरे पास एसी सेच्ट होता है Na positive plus Ca negative, है ना, यह हम सब जानते हैं अब देखो Na Ca जब dissociate हुआ जब Na Ca टूटा हमारे पास तो हमारे पास हमें individually ions मिल गए, ठीक है अब sodium positive है, chlorine negative है तो sodium positive, sodium पे क्या charge है हमारे पास यहां पर plus 1, है ना sodium पे charge है plus 1 और chlorine पे क्या charge है हमारे पास minus 1 है ना, यहां पे charge है plus 1 वहां पे charge है minus 1 तो हमारे पास oxidation number क्या हुआ देखो, जब NaCl टूटा, ठीक है, ions में टूटा, तो हमारे पास individual ही जो charge बचा हूं पर जिसे sodium के पर plus 1 charge बचा chlorine पर minus 1 charge बचा तो यह जो charge बचा, उस charge को हम उनका oxidation नमबर भी कह सकते हैं, ठीक है इस पर charge है plus 1 तो इसका oxidation number है हमारे पास plus 1 उसका charge है minus 1 तो उसका oxidation number है minus 1 ऐसे ही अगर मैं बात करूँ MgCl2 की MgCl2 dissociate होता है, Mg plus 2 plus 2 Cr negative में है ना, तो यहां पर हमारे पास magnesium पे क्या charge है plus 2, तो magnesium का oxidation number हमारे पास यहां बनेगा plus 2, और उसका chlorine पे क्या charge है, minus 1 ध्यान से ना, chlorine पे सिर्फ minus 1 charge है, तो chlorine का oxidation number हमारे पास बनेगा minus 1 ठीक है, तो यह तो basic हुआ क्या oxidation number क्या होता है, oxidation number की definition साथ में निखले ना आप लो It is the residual charge on an atom when other atoms are removed as ions residual का मतलब, बचा कुचा तो जो charge बचा हमारे पास atoms पे, जब बाकी साथे atoms in the form of ions, release हो गए तो वो होता है, हमारे पास oxidation number, ठीक है हमारे पास oxidation number होता है 2 तरह का, पहला होता है average oxidation number, दूसरा होता है absolute oxidation number आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे average oxidation number के बारे में ठीक है, तो average oxidation number निकालनी के लिए कुछ rules होते है जिने हमें follow करना होता है तो आपके सामने screen पर average oxidation number के ये कुछ rules है इनका या तो screenshot ले लीजिए या फिर इनको note कर लीजिए अगर जब तक आपको ये rules नहीं पता होंगे, आप average oxidation number नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है तो ये rules आपको याद करना काफी important है, आपको finger tips पर याद होने चाहिए, सबसे पहला हमारे पास rule ये आता है कि जो हमारा average oxidation number होता है आप हमारे पास जितने भी oxidation number आए है ना, उन सब oxidation oxidation number को जो sum होता है वो charge के बराबर होता है for example, मेरे पास NACL था NACL में इन दो को oxidation number plus one, minus one इन दोनों को add करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, zero और NACL पे क्या charge है कोई charge नहीं है, मतलब zero तो oxidation number का sum जो होता है वो charge के बराबर होना चाहिए यह होता है हमारा 5,000 रोल ठीक है? दूसरा रोल हमारे पास आता है कि हमारे जो group one के elements होते है group one के elements याननी lithium, sodium, potassium, rubeidium group one के elements का oxidation number होता है plus one ठीक है? यह है हमारे को second point oxidation number of elements of group one is plus one ऐसे ही third rule हमारा जो आता है वो होता है कि जो हमारे पास group 2 की elements है group 2 की elements like magnesium, calcium, beryllium group 2 की elements का oxidation number हमारे पास होता है plus 2 ऐसे ही next point याई फोर्थ point हमारे पास आता है oxygen का oxidation number oxidation number of oxygen is generally minus 2 ठीक है oxidation number अभी हम जो लेके चलेंगे minus 2 लेके चलेंगे लेकिन आप आगे चलके देखोगे कि वो कहीं कहीं change भी, differ भी करता है oxidation number ठीक है तो यहाँ पे generally oxygen का हमारे पास oxidation number होता है minus 2 ओके next point हमारे पास आता है halogens जो होता है हमारे पास halogens यानि fluorine, chlorine, bromine iodine, halogens का oxidation number हमारे पास होता है minus 1 ठीक है minus 1 होता है halogens का again generally कहीं पे आप देखोगे कि change हो रहा है वो हम आगे चलके पढ़ेंगे ठीक है लेकिन फिलाल आपको पताना चाहिए halogens का oxidation number हमारे पास होता है minus 1 जन्वे next and last point हमारे पास आता है hydrogen का अब देखो hydrogen में हमारे पास oxidation number हो सकता है minus 1 plus 1 अगर आप देख रहे हो कि hydrogen जो है वो metal से connected है अगर hydrogen metal से connected है तो उसका oxidation number होगा minus 1 ठीक है अब metals कौन से होता है हमारे पास group number 1 से group 13 को हम metals पे consider करेंगे for example आपको कुछ यहां पर example हमने दिये हैं like lithium, sodium, magnesium, boron, aluminium आप इनको अगर याद कर लेंगे आपको hydrogen किसी भी metal से connected मिला group 1 to group 13 तो वो आपका minus 1 रहेगा hydrogen का oxidation number नहां पर ठीक है लेकिन ऐसे ही अगर हमारे पास hydrogen जो है वो non metal से connected है यानि group 13 से उपर किसी से भी connected है ठीक है या फिर आपको again example है यहां पर given है carbon, oxygen, sulfur, fluorine, fluorine इन में से किसी से connected है तो उसका oxidation number रहेगा plus 1 ठीक है दुबारा रिपीट कर देती है hydrogen अगर हमारे पास किसी metal से connected है like lithium, sodium, magnesium, boron, aluminium group 1 to group 13 तो हमारे पास hydrogen का oxidation number रहेगा minus 1 अगर hydrogen non metal से connected है group 13 से उपर किसी भी element से connected है for example carbon, sulfur, oxygen, fluorine, chlorine तो उसका oxidation number रहेगा हमारे पास plus 1 ठीक है तो ये थे हमारे कुछ simple rules एक question मैं करती हूँ बाकी साथ साथ आप भी try करना एक यहां पे देख लो suppose आपसे पूछा है आपको CO2 गेवन है ठीक है CO2 गेवन है और आपसे बोला है carbon का oxidation number आपको निकालना है जिसकी नीचे underline कर रखा होता है मतलब आपको उसका oxidation number निकालना है ये चीज़ आपको पता होँ चाहिए अब carbon का oxidation number निकालना है मतलब oxidation number of carbon plus 2 oxygen है O2 यानि 2 oxygen plus 2 into oxidation number of oxygen equals to charge यह ना CO2 पे क्या charge है कुछ भी रही है मतलब 0 carbon का oxidation number निकालना है तो इसको मैं X let कर लेती हूँ X plus 2 into oxygen का oxidation number मैंने आपको rules पे क्या बताया देखो minus 2 ठीक है तो यहाँ पर oxidation number of oxygen minus 2 equals to charge that is 0 है ना CO2 रहा ठीक है तो यहाँ पर हम लेखेंगे X minus 4 equals to 0 and X equals to 4 तो यहाँ पर हमारे पास carbon का oxidation number बनता है plus 4 ऐसे निकालना है हमें oxidation number सारे elements का ठीक है अब एक question अगर मैं आपको देखती हूँ आप भी करना साथ साथ मैं भी करूँ गी आपको given है given है H2SO4 H2SO4 और इसमें हमको oxidation number निकालना है sulfur का ठीक है तो अब कैसे करेंगे हम oxidation number पहले 2 hydrogen है तो 2 into oxidation number of hydrogen plus oxidation number of sulfur plus 4 oxygen है तो 4 into oxidation number of oxygen equals to charge charge कुछ भी नहीं है मतलब charge है हमारे पास 0 ठीक है अब hydrogen का हम यहाँ पर oxidation number क्या लेंगे यह plus 1 यह minus 1 किससे connected है directly sulfur से connected है sulfur से connected है तो मतलब non-metal से connected है और अगर non-metal से connected है hydrogen तो उसका oxidation number हमेशे क्या लेते हैं हम plus 1 ठीक है तो hydrogen का हमारे पास क्या रहेगा plus 1 plus sulfur का हमें निकालना है तो इसको हमने x let कर लिया plus 4 into oxygen oxygen का कितना बताया रहा minus 2 लेके चलना equals to 0 तो यहाँ पर जब हम इसको solve करेंगे तो 2 plus x minus 8 equals to 0 तो x हमारे पास हमें कितना आजाएगा 6 ठीक है यह चीज़ घान रखनी है आपने oxidation number हमारे पास हमेशे add होगे ठीक है 2 into oxygen 2 into hydrogen plus sulfur plus 4 into oxygen तो oxidation number हमेशे add होगे इस चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है ऐसी अब अगर मैं आपको हम 4 questions लेते हैं ठीक है that is CH4 carbon का ठूणना है पहला यह है दूसरा हमारे पास है CH3CF again carbon तीसरा हमारे पास है CH2Cl2 again carbon and 4th है हमारे पास CHCl3 again carbon ठीक है साथ साथ करो विडियो पॉस करो खुद से करो नहीं समझ आता है play करो मैं तो यहाँ पर करी रही हूँ तो let's see क्या आते answer है यहाँ पर carbon को हमने x-late कर दिया plus 4 into hydrogen hydrogen carbon से connected है तो मतलब non-metal से connected है यानि plus 1 equals to 0 तो x यहाँ पर हमारे पास क्या आएगा minus 4 ऐसे ही CH3Cl में carbon यानि x plus 3 into hydrogen hydrogen किसे connected है carbon से यानि हम hydrogen का देंगे plus 1 plus chlorine chlorine क्या होता है हमारे पास chlorine होता है halogen जहां भी doubt हो ऊपर जाओ जो मैंने बताया था उसमें देखो chlorine हमारे पास मैंने आपको बताया था both the time halogen के example में chlorine, chlorine, bromine, iodine ठीक है तो chlorine का हमारे पास रहेगा minus 1 minus 1 equals to charge charge कुछ भी नहीं है यानि 0 यहां पर x हमारे पास आजाएगा x plus 3 minus 1 equals to 0 x equals to minus 2 यहां पर हमारे पास answer बनेगा ठीक है अब हम CH2 CL2 को अगर लेते हैं इसको मैं थोड़ा side में दिखते थी third part is CH2 CL2 carbon का निकालना है carbon का हमने x-let किया plus 2 into hydrogen again carbon से connected है non-metall से है तो 1 plus 1 plus 2 into chlorine chlorine हमारे पास क्या है halogen यानि minus 1 equals to 0 और यहां से अगर हम calculate करेंगे तो x plus 2 minus 2 equals to 0 x plus 2 minus 2 equals to 0 cancel out x हमारे पास क्या बना 0 और ऐसे ही हमारे पास आता है हमारा last question carbon का निकालना यानि x plus hydrogen carbon से connected है तो plus 1 और 3 into chlorine यानि halogen minus 1 charge कुछ भी नहीं है मतलब 0 तो x plus 1 minus 3 equals to 0 x minus 2 equals to 0 therefore x equals to 2 यह हमारा बनता है correct answer इस case में चिक्यां एक question all लेते है हम लेंगे है आपर okay यह ओगा question रहते है Na SO3 minus 1 और यहापर निकालना है sulfur का again sodium sodium यानि कौन साब गुरुप है first group first group के elements का बताये था 1 so sodium का 1 plus sulfur का निकालना है x plus 3 into oxygen 3 oxygen O3 so 3 into oxygen oxygen का कितना बताये था minus 2 is equals to charge यहां पहले थीचार्ज हमारे पास minus 1 है यह ध्यान प्रक नहें प्रक नहें charge लेके चलना है जग charge हमारे पास minus 1 है तो हमारे पास 1 plus x minus 6 3 to the 6 minus है to minus 6 equals to minus 1 x x minus 5 is equals to minus 1 x is equals to minus 1 plus 5 therefore x हमारे पास क्या बनेगा X हमारे बाज आपर दनेगा 4 ठीक है अब एक और question दीते हैं हम यहाँ पर अगरा question क्या लेगे चुब गे लिटा next question आपको given है C6 H12 O6 और यहाँ पर अगेन आपको निकालना है carbon का तो carbon का निकालना है यानि अगेन x लेट करेंगे 6 carbon है तो 6 into x यानि हम carbon से connected है तो plus 1 plus 6 into oxygen यानि minus 2 equals to charge कुछ भी नहीं है मतलब 0 तो 6x plus 12 minus 6 2 जग 12 equals to 0 12 से 12 cancel 6x equals to 0 तो x is equals to 0 by 6 यानि 0 तो x हमारे पास हैंपर बनेगा 0 यह question important है important mark करके रखना अब हम और कौन सा question करें एक और question ले रहते हैं यहाँ पर हम या एक काम करते हैं दो question ले रहते हैं ठीक है आप भी साथ साथ करना ध्यान से करना इस question को लिलाल यह पर और दूसरा आपको question है यहाँ पर न ए बी एच यहाँ पर हम निकालना है बोरॉन का और यहाँ पर हम निकालना है अलियमीनियम का ठीक है अब देखो यानि लीथियम का प्लस अलियमीनियम plus 4 into hydrogen लीथियम लीथियम यानि group 1 का element यानि CC अलियमीनियम का निकालना है अब hydrogen किस से कनेक्टेड है सेlocks हने तो hydrogen का हम लेंगे minus 1 हम एम पर 4 – 1 equals to 0, 1 plus x minus 4, 1 plus x minus 4 equals to 0, x equals to, हमारे पास हाँ पे बनेगा answer 3, ठीक है, same NABH4 करेंगे अब, NABH4 में, sodium plus boron plus 4 into hydrogen equals to 0, sodium कौन सा group का element है, group 1, तो हमारे पास sodium का बनेगा 1, plus boron का निकालना, यानि x, plus 4 into hydrogen, again, hydrogen किस से connected है, boron से, और boron मेंने क्या बता है था, metal है, non-metal, उपर जाके देख लो कुछ ली, boron है हमारे पास metal, ठीक है, देखो, boron metal में निकाल रखा रखा, boron metal है, यानि हम hydrogen लेंगे, minus 1, that is equals to 0, and यहाँ पर 1 plus x minus 4 equals to 0, and again x की वाली हमारे पास क्या आएगी, 3, ठीक है, तो यह थे हमारे पास, oxidation number हमने कैसे निकाला, average oxidation number हमने कैसे निकाला है, ठीक है, यह कुछ steps थे हमारे पास, जो कि I hope आपको clear होंगे, नहीं clear हैं, तो दुबारा देख लो, oxidation number की basic definition क्या होती है, oxidation number क्या होता है, average oxidation number कैसे निकालते हैं, यह सब हमने आज के इस वीडियो में करा, मेरते हैं आग्ली lecture में, तब तक के लिए, all the best.